नमस्कार स्टूडेंट्स, मैं स्वागत करती हूं आपका आज की क्लास में। आज हम पढ़ने वाले हैं क्लास 8 हनी ड्यू का 4th chapter Bepin Choudhury's Lapse Of Memory। अब बच्चों लैप्स यानी क्या होता है? लैप्स यानी होता है भूलना और मेमोरी यानी होता है यादाश्त। तो बिपिन चौधरी क्या भूल गए हैं? अपनी यादाश्त भूल गए हैं। अब बच्चों इस कहानी के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ। इस कहानी में एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है बिपिन चौधरी और वो अपनी यादाश्त का एक भाग भूल गए हैं और जिसकी वजह से वे बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं। अब बच्चों मैं आपको ज़्यादा इस कहानी के बारे में नहीं बताऊंगी। क्यों? क्योंकि इस कहानी के अंत में एक मोड़ है, एक ट्विस्ट है और अगर वो मैं आपको अभी बता दूंगी तो आपका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। तो आइए जल्दी से कहानी को शुरू करते हैं। पर कहानी को शुरू करने से पहले क्या पढ़ेंगे? बिफोर यू रीड। देखिए, do you have a good memory? क्या आपके पास एक अच्छी यादाश्त है? Has your memory ever played any tricks on you? और क्या आपकी यादाश्त ने कभी आपके साथ कोई मजाक किया है या कोई चाल चली है? Forgetfulness often puts you in a tight spot. जो भुलक्कड़पन है बच्चों या भूलने की बीमारी है वो आपको क्या कर देती है? एक बहुत ही टाइट स्पॉट में यानी कि मुश्किल घड़ी में डाल देती है। But forgetting a part of your life completely may drive you crazy. लेकिन अपनी याददाश्त का एक भाग पूरी तरीके से भूल जाना आपको क्या कर सकता है? पूरी तरीके से क्रेजी यानी कि पागल कर सकता है। हार्ड वर्ड्स देखिए बच्चों, मेमोरी, मेमोरी यानी याददाश्त, फॉरगेटफुलनेस यानी कि भुलक्कड़पन, क्रेजी यानी पागल। In this story Bipin Babu goes nearly crazy. इस कहानी में बिपिन बाबू क्या है? बिल्कुल ही लगभग पागल हो जाते हैं। क्यों? Because he can not recollect his stay at Ranchi. क्योंकि वह याद नहीं कर पा रहे हैं अपने रांची में ठहरने के उस वक्त को। जब क्या मतलब जब वो रांची में ठहरे थे वह उस वक्त को याद नहीं कर पा रहे हैं। He has never been to Ranchi, he insist. वह इस बात पर जोर देते हैं कि वह तो कभी रांची गए ही नहीं। Though there are many witnesses to the contrary. यद्यपि इसके कॉन्ट्ररी में मतलब इसके विरुद्ध में बहुत सारे प्रत्यक्षी हैं जो कि क्या बताते हैं कि बिपिन बाबू रांची गए थे। What is the suspense all about? ये जो सारी दुविधा है आखिर वो किस बारे में है? हार्डवर्ड देखिए, सस्पेंस, सस्पेंस यानी दुविधा। आइए अब कहानी को शुरू करते हैं।
एवरी मंडे, हर सोमवार, on his way back from work, अपने काम से वापस जाते समय, Bepin Choudhury would drop in at Kalicharan's in New Market. Bipin Babu अचानक कहाँ रुक जाते थे? कालीचरण के दुकान पर रुक जाते थे, जो कि कहाँ थी? न्यू मार्केट में। किस लिए बच्चों? टू बाय बुक्स, किताबों को खरीदने के लिए। अब देखिए वो कौन-कौन सी किताबें खरीदते थे। क्राइम स्टोरीज यानी अपराध की कहानियां, घोस्ट स्टोरीज यानी कि भूत की कहानियां, एंड थ्रिलर्स यानी कि रोमांचक कहानियां। हार्ड वर्ड्स देखिए, ड्रॉप इन यानी अचानक पहुंचना, क्राइम, क्राइम यानी अपराध, घोस्ट, घोस्ट यानी भूत, और थ्रिलर्स, थ्रिलर्स यानी रोमांचक। He had to buy at least five at a time. उन्हें कम से कम एक साथ कितनी किताबें खरीदनी होती थी? पांच। To last him through the week, जो उन्हें कम से कम एक हफ्ते तो चले, यानी एक साथ वो कितनी किताबें खरीदते थे? पांच किताबें तो खरीदते थे जो उन्हें हफ्ते भर चलती थी। He lived alone, वह अकेले रहते थे। Was not a good mixer, वो बहुत अच्छे मिलनसार नहीं थे, यानी कि वह लोगों से ज़्यादा मिलजुल नहीं पाते थे। Had few friends, उनके बहुत ही कम मित्र थे। And didn't like spending time in idle chat, और उन्हें बेकार की बातों में समय बिताना या व्यतीत करना बिल्कुल पसंद नहीं था। हार्ड वर्ड्स देखिए, एटलीस्ट, एटलीस्ट यानी कम से कम, एट अ टाइम यानी कि एक साथ, टू लास्ट यानी कुछ समय, अलोन यानी क्या होता है? अकेला, मिक्सर यानी मिलनसार, स्पेंडिंग यानी बिताना, और आइडल चैट यानी बेकार की बात। टुडे एट कालीचरण's, आज कालीचरण की उस दुकान पर Bipin Babu had the feeling that someone was observing him. Bipin Babu को यह एहसास हुआ कि कोई बहुत ही ध्यान से उन्हें देख रहा है। फ्रॉम क्लोज क्वार्टर, बहुत ही नजदीक से, यानी कि उन्हें यह एहसास हुआ कि बहुत ही नजदीक से उन्हें बहुत ही ध्यान से कोई देख रहा है। He turned round and found himself looking at a round face. वह मुड़े और उन्होंने देखा कि उनकी तरफ कौन देख रहा है, एक गोल आकार के चेहरे वाला व्यक्ति उन्हें देख रहा है। मीक लुकिंग यानी कि विनीत दिखने वाला मैन, व्यक्ति, who now broke into a smile, जो कि क्या है अब एकदम से अचानक से हंस पड़ा है, यानी कि जैसे ही बिपिन बाबू ने उस व्यक्ति को देखा वह व्यक्ति अचानक से मुस्कुराने लगा। हार्ड वर्ड्स देखिए, ऑब्जर्विंग यानी ध्यान से देखना, फ्रॉम क्लोज क्वार्टर्स यानी कि बहुत निकटता से, मीक लुकिंग यानी कि विनीत देखने वाला, ब्रोक इनटू यानी कि एकाएक कुछ करने वाला।
I don't suppose you recognise me. मुझे नहीं लगता कि आपने मुझे पहचाना है। वो व्यक्ति क्या कहता है बिपिन बाबू से कि मुझे नहीं लगता कि आपने मुझे पहचाना है। Have we met before asked Bipin Babu. तो बिपिन बाबू उस व्यक्ति से पूछते हैं कि क्या हम पहले मिले हैं। हार्ड वर्ड्स देखिए बच्चों, सपोज, सपोज यानी मानना, रिकॉग्नाइज यानी पहचानना। The man looked greatly surprised. अब वह व्यक्ति बहुत ही आश्चर्यचकित हो गया। जैसे ही बिपिन बाबू ने कहा कि क्या हम पहले मिले हैं, ये सुनते ही वह व्यक्ति क्या हुआ, बहुत ज्यादा सरप्राइज यानी कि आश्चर्यचकित हो गया। We met every day for a whole week. हम हर दिन मिले हैं पूरे एक सप्ताह के लिए। I arranged for a car to take you to the Hundru Falls. मैंने आपके लिए कार का प्रबंध भी किया था जो आपको कहाँ ले जाती, हुद्रू फॉल्स पर ले जाती। ये देखिए, ये है बिपिन बाबू, ये है वो व्यक्ति और ये क्या है, ये है कालीचरण की वो शॉप। इन 1958 इन रांची, 1958 में कहाँ पर, रांची में। मतलब ये व्यक्ति कहाँ की बात कर रहा है, रांची में बात, रांची की बात कर रहा है। My name is Parimal Ghosh Ranchi. वह व्यक्ति कहता है कि मेरा नाम परिमल घोष है और मैं कहाँ पे रहता हूँ, मैं रांची में रहता हूँ। Now Bipin Babu realize that it was not he but this man who was making a mistake. अब बिपिन बाबू को ये एहसास हो गया कि वह नहीं बल्कि ये तो वो व्यक्ति है जो कि क्या कर रहा है, कोई गलती कर रहा है। यानी कि बिपिन बाबू को लग रहा है कि मैं इसे पहचानने में कोई गलती नहीं कर रहा, बल्कि ये व्यक्ति है जो मुझे पहचानने में गलती कर रहा है। Bipin Babu had never been to Ranchi. Bipin Babu तो कभी रांची गए ही नहीं थे। हार्ड वर्ड देखिए, रियलाइज्ड, रियलाइज्ड यानी एहसास किया, मिस्टेक, मिस्टेक यानी गलती। He had been at the point of going several times. उनके पास बहुत सारे ऐसे मौके आए थे जब वो कहाँ जाते, रांची जाते, बट नेवर मेड इट, लेकिन वह कभी भी नहीं गए। मतलब कि ऐसी बहुत बार सिचुएशन आई थी जब वो कहाँ जाते, रांची जाते, लेकिन वह कभी नहीं गए थे। He smiled and said, do you know who I am. अब बिपिन बाबू मुस्कुराए और उन्होंने कहा, do you know who I am, क्या आप जानते हो मैं कौन हूँ?
The man raised his eyebrows, उस व्यक्ति ने अपनी आईब्रोज को ऊपर उठाया। बाइट हिज टंग, अपनी जीभ को काटा। एंड सेड, और कहा, डू आई नो यू, क्या मैं आपको जानता हूँ? Who doesn't know Bepin Choudhury, कौन नहीं जानता बिपिन चौधरी को? यानी कि जैसे ही बिपिन चौधरी ने कहा कि क्या आप मुझे जानते हैं, तो वो व्यक्ति क्या हो गया, बहुत ही ज्यादा आश्चर्यचकित हो गया और कहता है कि आप ये क्या कह रहे हैं कि मैं आपको जानता हूँ, कौन नहीं जानता बिपिन चौधरी को। हार्ड वर्ड्स देखिए बच्चों, रेज्ड, रेज्ड यानी ऊपर उठना। Bipin Babu now turn towards the book shelf. Bipin Babu अब किधर मुड़ गए? उस किताबों रखने की अलमारी की तरफ मुड़ गए। एंड सेड, और कहा, still you are making a mistake, तुम अभी भी क्या कर रहे हो, कोई गलती कर रहे हो। वन ऑफन डज, कोई अक्सर ऐसा करता है। I have never been to Ranchi, मैं कभी भी रांची नहीं गया। The man now laughed aloud, अब वह व्यक्ति जोर जोर से हंसने लगा। जैसे ही बिपिन बाबू ने कहा कि मैं कभी रांची नहीं गया, तो ये सुनते ही क्या हुआ, वह व्यक्ति जोर से हंसने लगा। हार्ड वर्ड्स देखिए बच्चों, टुवर्ड्स, टुवर्ड्स यानी कि तरफ। बुक शेल्फ, बुक शेल्फ यानी किताबों की अलमारी। What are you saying mister Chaudhary, आप ये क्या कह रहे हैं mister Chaudhary? You had a fall in Hundru, आप कहाँ पर गिर चुके हैं? आप तो हुदरू में गिर भी चुके हैं। हुदरू कहाँ पर है? रांची में। And cut your right knee, और आपके सीधे घुटने पर चोट भी लग गई थी या कट भी लग गया था। आई ब्रॉट यू आयोडीन, और मैं आपके लिए क्या लेकर आया था? घाव पर लगाने की दवा भी लेकर आया था, आयोडीन भी लेकर आया था। हार्ड वर्ड देखिए, नी, नी यानी घुटना, आयोडीन, आयोडीन यानी घाव साफ करने की दवा। I had fixed up a car for you to go to Netarhat the next day, और मैंने आपके लिए एक कार का प्रबंध भी किया था जो आपको कहाँ ले जाती? नेताहर्त में ले जाती अगले दिन। But you couldn't because of the pain in the knee, लेकिन आप नहीं जा पाए थे क्योंकि आपके उस घुटने में बहुत ही ज्यादा दर्द था। कांट यू रिकॉल एनीथिंग, क्या आपको कुछ भी याद नहीं आ रहा है? Hard word fixed up, fixed up यानी प्रबंध करना। पेन, पेन यानी क्या होता है? दर्द। रिकॉल यानी होता है अतीत की बातों को याद करना। Someone else you know was also in Ranchi at that time.
समवन एल्स, कोई अन्य भी था रांची में जिसे आप रांची में जानते थे, मतलब जब आप रांची में थे तो कोई और भी था रांची में जिसे आप जानते थे। मिस्टर दिनेश मुखर्जी, उनका नाम क्या था? Mister Dinesh Mukherjee. You stayed in a bungalow, और आप कहाँ रुक ठहरे थे? आप एक बंगलो में ठहरे थे। हार्ड वर्ड देखिए बच्चों, समवन एल्स यानी कोई अन्य, स्टेड यानी ठहरना। You said you didn't like hotel food, आपने कहा था कि आपको होटल का खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहा है। And would prefer to have your meals cooked by a बावर्ची, और आप किस बात को प्रधानता देंगे कि आपका खाना कोई बावर्ची बनाए। Mister Mukherjee stayed with his sister, और मिस्टर मुखर्जी किसके साथ ठहरे थे? अपनी सिस्टर यानी कि अपनी बहन के साथ ठहरे थे। हार्ड वर्ड्स देखिए बच्चों, प्रेफर, प्रेफर यानी प्रधानता देना। You had a big argument about the moon landing, आपकी एक बहुत बड़ी बहस भी हुई थी किस बारे में? मून लैंडिंग के बारे में, यानी कि चंद्रमा की धरती पर उतरने के बारे में। रिमेम्बर, आपको याद है? I tell you more, मैं आपको और बताता हूँ। अब वो व्यक्ति क्या कर रहा है? वो व्यक्ति बिपिन बाबू को याद दिलाने की कोशिश कर रहा है कि जब वह रांची गए थे तो क्या-क्या चीजें हुई थी। You always carried a bag with your books in it on your sightseeing trips. अब वह कह रहा है कि आपके पास हमेशा एक बैग भी होता था जिसके अंदर क्या होती थी? जिसके अंदर बुक्स यानी किताबें होती थी। और वो आप कब लेकर जाते थे? जब आप साइट सीइंग ट्रिप्स पर जाते थे, यानी कि दर्शनीय स्थल को देखने के लिए जाते थे, तब आपके पास एक बैग होता था, उसके अंदर क्या होती थी? बहुत सारी किताबें होती थी। एम आई राइट और नॉट, अब मैं सही हूँ या नहीं? मतलब व्यक्ति कह रहा है कि मैं सही कह रहा हूँ या नहीं। हार्ड वर्ड्स देखिए, आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट यानी बहस, लैंडिंग, लैंडिंग यानी धरती पर उतरना, साइट सीइंग ट्रिप्स यानी कि दर्शनीय स्थल की सैर करना। बिपिन बाबू स्पोक क्वाइटली, बिपिन बाबू ने बहुत ही शांतिपूर्वक कहा। His eye still on the books, उनकी आँखें अभी भी कहाँ थी? किताबों पर थी। Which month in 58 are you talking about, तुम 58, अट्ठावन में कौन से महीने की बात कर रहे हो? द मैन सेड, उस व्यक्ति ने कहा अक्टूबर, उस व्यक्ति ने कहा कि मैं अक्टूबर महीने की बात कर रहा हूँ। हार्ड वर्ड देखिए, क्वाइटली यानी शांति पूर्वक।
No sir said Bipin Babu. Bipin Babu ने कहा नहीं sir, I spent puja in 58 with a friend in Kanpur. मैं 58 में कहाँ था? मैं 58 में कानपुर में था एक फ्रेंड के साथ, और क्या कर रहा था? पूजा कर रहा था। You are making a mistake, आप कोई गलती कर रहे हैं। गुड डे। और फिर बिपिन बाबू ने क्या कहा? उसे अच्छा दिन का विश दिया। But the man didn't go nor did he stop talking. लेकिन ये सुनने के बाद भी द मैन डिडंट गो, वह व्यक्ति नहीं गया और ना ही उसने बात करना बंद किया या बोलना बंद किया। वेरी स्ट्रेंज, बहुत अजीब है। One evening I had tea with you in a veranda of your bungalow. एक शाम तो मैंने आपके साथ चाय भी पी थी, कहाँ पर? आपके बंगलो के वरामदा में। You spoke about your family, और आपने किसके बारे में बात की थी? आपने अपने परिवार के बारे में बात की थी। हार्ड वर्ड देखिए बच्चों, स्ट्रेंज यानी अजीब। You said you had no children, आपने कहा था कि आपके कोई भी बच्चे नहीं हैं। And that you had lost your wife 10 years ago, और आपकी पत्नी ने को भी आपने कब खो दिया है? 10 साल पहले ही खो दिया है, यानी कि उनकी मृत्यु 10 साल पहले ही हो गई है। Your only brother had died insane, और आपका केवल जो एक भाई था वो भी कैसे मर गया था? पागल होकर मर गया था। Which is why you didn't want to visit the mental hospital in Ranchi, और इसी कारण से आप रांची के उस पागल, अ, अ, पागलखाने अस्पताल में नहीं जाना चाहते थे। कहाँ पर? रांची में। अभी भी ये व्यक्ति क्या कर रहा है? विपिन बाबू को उनके रांची में ठहरने के बारे में याद दिला रहा है। हार्ड वर्ड देखिए बच्चों, इंसेन, इंसेन यानी पागल। When Bipin Babu had paid for the books, जब बिपिन बाबू ने किताबों के लिए पैसे दे दिए, and was leaving the shop, और उस, अ, दुकान से बाहर जा रहे थे, the man was still looking at him in utter disbelief. तब भी वह व्यक्ति क्या कर रहा था? बिपिन बाबू की तरफ देख रहा था। कैसे? अटर डिसबिलीफ में, यानी कि अत्यधिक डिसबिलीफ यानी अविश्वास में, कि उसको ये विश्वास ही नहीं हो रहा था कि बिपिन बाबू को कुछ भी याद नहीं आ रहा है। हार्ड वर्ड देखिए, अटर, अटर यानी अत्यधिक, डिसबिलीफ यानी अविश्वास। अब बच्चों यहाँ पे हमारा पार्ट 1 कंप्लीट हो गया। अब हम इसे रिवाइज करने के लिए क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चन और आंसर करेंगे। देखिए पहला सवाल, Why did the man stare at Bipin Babu in disbelief? उस व्यक्ति, वो जो व्यक्ति था वो बिपिन बाबू को अविश्वास के साथ क्यों देख रहा था? क्यों देख रहा था बच्चों? क्योंकि उसे भरोसा नहीं हो रहा था कि बिपिन बाबू को कुछ भी याद नहीं आ रहा है। तो देखिए जवाब, the man Parimal Ghosh was taken aback when Bipin Babu failed to recognize him. He didn't believe that Bipin Babu had a lapse of memory. यानी कि परिमल, वो व्यक्ति परिमल घोष को क्या हुआ, बहुत ज्यादा सरप्राइज मिला व्हेन, जब Bipin Babu failed to recognize him, जब बिपिन बाबू उसे पहचानने में असमर्थ रहे। He didn't believe, उसे भरोसा नहीं हुआ that Bipin had a lapse of memory, कि बिपिन बाबू यादाश्त को बिल्कुल ही, उनकी यादाश्त जो है वो बिल्कुल ही भूल चुके हैं। दूसरा सवाल देखिए, where did Bipin Babu say he went in October 58? 58 के अक्टूबर में बिपिन बाबू कहाँ गए थे? बिपिन बाबू ने क्या बताया था? तो वो कहाँ गए थे? वो कानपुर में गए थे अपने एक फ्रेंड के साथ। Bipin Babu said that in October 58 he was in Kanpur. तो बिपिन बाबू ने बताया था कि वो 58 अक्टूबर में कहाँ थे? वो कानपुर में थे। अगला सवाल देखिए, Mention any three or more things that Parimal Ghosh knew about Bipin Babu. तीन या तीन से ज्यादा ऐसी बातों को बताइए जो परिमल घोष बिपिन बाबू के बारे में जानता था। तो क्या तीन या तीन से ज्यादा बता सकते हैं बच्चों आप? तो क्या क्या हो सकता है कि उसे ये पता था कि उनकी कोई बिपिन बाबू के कोई चिल्ड्रन यानी बच्चे नहीं हैं, उनकी वाइफ की डेथ हो चुकी है और उनके भाई भी क्या हो गए थे, पागल होकर मर गए थे। तो इसका जवाब देखिए, Parimal Ghosh knew that Bipin Babu's wife was dead. Parimal Ghosh को ये पता था कि बिपिन बाबू की वाइफ क्या है, पत्नी मर चुकी है। And his only brother had died in the same year in Ranchi. और उनको ये भी पता था कि जो बिपिन बाबू के इकलौते भाई थे वो भी उसी साल में मर गए थे। कहाँ पर? रांची लुनाटिक आइसलम, यानी कि, अ, रांची के एक पागल खाने में। He also knew that Bipin Babu had no children and he was a lover of books. और उस व्यक्ति को ये भी पता था कि बिपिन बाबू के कोई बच्चे नहीं हैं और उन्हें बुक्स या किताबें बहुत ही ज़्यादा पसंद है। अब इसका पार्ट 2 हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे बच्चों। तब तक थैंक यू।